दोस्तों, एलईडी का जमाना आज आया है, लेकिन लालटेन तो सदियों से अंधेरों से लड़ाई लड़ते रहा है और डर को समाप्त करते रहा है। लालटेन कभी भी अपने धर्म को नहीं भूलेगा। जब भी आप लालटेन को जलाएंगे तो अंधेरा ही दूर करेगा, ये बात सत्य है। लेकिन कमल जितना ज्यादा अच्छा खिलेगा, समझिए वो उतने गंदा पानी में है, क्योंकि कमल कीचड़ में खिलता है और जितना गंदा कीचड़ होगा कमल उतना ज्यादा अच्छा खिलेगा। और यही कीचड़ मच्छर और मक्खी उत्पन्न करता है, जिससे बीमारी पैदा होता है अनेकों प्रकार के। तो बीमारी से बचना है, साफ सफाई रखना है और कीचड़ को साफ करते रहिए ताकि आप स्वच्छ रहिए और आपका समाज स्वच्छ रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है।
वाह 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 मेरे मुखिया जी, vipin Yadav मुखिया जी, आपके चरण किधर है? मुझे आप अपने चरणों में स्थान दीजिए ताकि हम भी जो है कुछ पुण्य कमा ले, हमें भी आ पुण्य के भागी बनने का मौका दीजिए। मैं आपके चरण छूना चाहता हूं गुरुजी। कितना सही बात आप बता दिए कि कमल जो है वो कीचड़ में खिलता है, कीचड़ को साफ करना चाहिए ताकि कमल का अस्तित्व न रहे। तो बस एक सेकंड में हम आए, बस एक सेकंड में कुछ दिखा देते हैं इनको। ए गुरुजी, गुरुजी, ए गुरुजी, vipin Yadav मुखिया जी दिखाई दे रहा है? रुके रुके, अभी हम आपको दिखाते हैं, फोकस मैन। हाँ ए मुखिया जी देखिए, माता लक्ष्मी जी है ये। जानते हैं ये कौन फूल है? पता चल रहा है? हाँ हाँ, ये कमल फूल है। कौन जेकरा आप बोल रहे हैं कि कीचड़ में खिलता है, वो है कीचड़ में खिलने वाला इस कमल के फूल पर माता लक्ष्मी जी विराजमान है। और जो वीडियो आप बना रहे हैं वो वीडियो जिस मकसद से बना रहे हैं वो मकसद भी आपका माता लक्ष्मी जी ही है। और एक तरीके से जो है आप माता लक्ष्मी का ही अपमान कर दिए। कुछ लोग जो है वो सीधा सीधी माता दुर्गा जी को अनाप शनाप बोल देती हैं, तो कुछ जो हमारे तमिलनाडु के नेता है डायरेक्ट सनातन धर्म को डेंगू मलेरिया बोल रहे हैं, और आप तो जो है माता लक्ष्मी का अपमान कर दिए गुरुजी। चलिए अब हम आपको आज बताते हैं कि जो कमल को आपने बताया, जिस तरीके से समझाया लोगों को, उसकी सच्चाई क्या है। अब जरा एक और चीज जो आप बोले, लालटेन को आप कहीं भी you-, use कीजिए तो डर भगाएगा, अंधेरा दूर करेगा, एकदम सही बात है। लेकिन हम लाइटों जलाएंगे ना तो ओहो से अंधेरा दूर होगा। लेकिन आप जो लालटेन का बड़ाई कर रहे हैं और कमल का बुराई कर रहे हैं, इसका मतलब यही हुआ कि आप जो है लालटेन छाप राष्ट्रीय जनता दल को सपोर्ट कर रहे हैं और कमल छाप जो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी है उसका विरोध कर रहे हैं।
अब बताइए कि अब अगर हम आपको ये कह दें मुखिया जी कि आप राजद के दलाल हुए, आप राष्ट्रीय जनता दल के चाटुकार हुए, आप tejaswi yadav जी के चमचा हुए, तो आप तो हमारे वीडियो पर स्ट्राइक मरवाइएगा, चाहे हमरा धमकी दिलवा सकते हैं, चाहे हमको दो गुंडा से भी पिटवा सकते हैं, चाहे आपका चेला लोग जो है हमको comment में गाली दे सकता है। यही बात ना होगा भाई।
बिल्कुल।
लेकिन क्या मैं गलत बोल रहा हूं? ये जो वीडियो शुरुआत में दिखाए, इससे क्या पता चलता है राम कुमार, बताइए जरा।
इसे डायरेक्ट पता चलता है कि कहीं ना कहीं हम तो पिछला वीडियो में भी बोले हैं vipin Yadav के बारे में कि वो सीधे सीधी
ए, vipin Yadav जी गुरु जी हैं, हमसे बड़े हैं, इज्जत करना हमारा धर्म है।
जी हाँ हम्म vipin Yadav सर यादव मुखिया जी, ठीक है, मुखिया जी डायरेक्ट बोले हैं कि वो जातिवाद करते हैं।
जी बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ।
इससे मतलब डायरेक्ट आपको पता,
ना, मु-, मुखिया जी तो एगो वीडियो बनाया है कि हमको जातिवादी कहने वाले लोग जान लो कि हम जातिवादी नहीं करते हैं, लेकिन ये क्या था वीडियो में जरा बताइए।
ये फूल फूल कहीं ना कहीं कहा जाए तो सीधे सीधी जातिवाद दाग रहे हैं, जो कि हम लोग फ- पहले भी वीडियो में समझाए कि जातिवाद नहीं होना चाहिए, लेकिन ये लोग ये लोग मतलब कुछ ऐसा इंसान है समझने वाले नहीं है।
अब अब आइए मुखिया जी, अब जो है हम आपका ये जो बात बोले हैं उस पे जरा धुलाई शब्द का प्रयोग करते हुए कर लेते हैं एक बार और, क्योंकि जो आपने शब्द कहा है वो माता लक्ष्मी का अपमान है। अब जरा समझिएगा कि अब कमल जो है वो कि, आपने तो बोला कि कमल जो है कीचड़ में खिलता है, कीचड़ से बीमारी होता है, तो इसलिए कीचड़ को साफ किया जाए। अब हम आपको बताते हैं गुरुजी,
और जितने जितने भी हमारे मां लक्ष्मी से मतलब प्यार करते हैं, जितने भी दर्शक है, वीडियो को शेयर कीजिए और उनके मतलब सबक सिखाइए। इस तरीका को मतलब नहीं होना चाहिए। अब आदमी को अपमान तो होवे करता है, लेकिन मां लक्ष्मी का भी अपमान होने लगा है।
अरे वो कौन बहादुर है, फतेह बहादुर, फतेह बहादुर सिंह जो है वो तो डायरेक्ट माँ शेरा वाली माँ दुर्गा को अप-, अनाप शनाप बोल दिए थे जी।
ये सब नहीं होना चाहिए
लेकिन हमारे देवी देवताओं के साथ जो इतना खिलवाड़ ये लोग करते हैं, खैर सबका हिसाब ऊपर वाला करेगा।
भैया। एक मिनट मत आप एक मिनट, आप जो सपना लेकर चल रहे हैं ना भैया कि हमको विधायक बनना है, सांसद बनना है, तो वही माँ का देन होगा ना, तो आप विधायक सांसद बनिएगा।
और
कितनों आप कुछ कर लीजिएगा, माँ अगर नहीं चाहेंगे ना तो आप मुखियों से नीचे वार्डों के चुनाव ना जीतिएगा।
जब तक नहीं चाहेंगे राम नहीं बनेगा आपका गुरुजी एक काम। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कमल जो है वो क्या है। सबसे पहले भारत का राष्ट्रीय फूल कमल है, तो राष्ट्रीय फूल कमल है, तो आप अगर कीचड़ की बेइज्जती कर रहे हैं, कमल की बेइज्जती कर रहे हैं, इसका मतलब आप देश का अपमान कर रहे हैं, क्योंकि भारत का राष्ट्रीय फूल है कमल, और कमल के बारे में आप ऐसा कह रहे हैं। चलिए आपकी सोच है, और बहुत अच्छा अच्छा बात बता देते हैं, जरा सुन लीजिए। आपने क्या बोला कि जो कमल का फूल है जो कीचड़ में खिलता है वो सबसे घटिया चीज़ है। जरा सुन लीजिए गुरुजी, आपको मैं बता देता हूँ। कमल का फूल सफ़ेद या गुलाबी रंग का होता है और पत्ते लगभग गोल ढाल जैसे होते हैं, ठीक है। पत्तों की लंबी डंडियों और नसों से एक तरह का रेशा निकाला जाता है जिससे मंदिरों के दीपों की बत्तियां बनाई जाती है। अब समझ में आया, मंदिर में बत्ती बनता है उसके रेशा से, उसके तना से, उसकी जो लंबी डंडिया और नसों होती है ना, उससे मंदिर की बत्तियां बनती है, भगवान को पूजा जाता है। आपने तो कमल को ऐसे ही <laughs> मतलब बीजेपी का छाप है कमल छाप, ते चलते आप कमले के बेइज्जती कर दिए गुरुजी, गलत बात है गुरुजी। चलिए ना तनका और दूगो बहुत बड़ा बात हम बता देते हैं, इतना बड़का बात तो नहीं पढ़ेंगे, जहां जहां इंपॉर्टेंट है वही बात बता देते हैं। देखिए, कमल चैत बैसाख में फूलने लगता है और सावन भादों तक फूलता है। फूल लंबे डंठल के सिरे पर होता है तथा डंठल या नाल में बहुत से महीन महीन छेद होता है। डंठल का नाल तोड़ने से महीन सूत निकलता है जिसे बटकर मंदिरों में जलाने का बत्तियां बनाया जाता है। समझ में आया गुरुजी? नहीं समझ में आया है तो कोई बात नहीं है, क्लास ले लीजिएगा। आ, आ, खान सर अच्छे गुरुजी हैं, वो उनसे क्लास आप जरूर ले लीजिएगा, आपके दोस्त है, कहीं आपको कुछ उसमें जो है डिस्काउंट विस्काउंट कर दे। सबसे छोड़ के हम एगो लास्ट बात बता देते हैं, कमल की जड़ मोटी और सुराखदार होती है और भसीर मिस्सा या मुरार कहलाती है। इसमें से भी तोड़ने पर सूत निकलता है। सूखे दिनों में पानी कम होने पर जड़ अधिक मोटी और बहुतायत से होती है। लोग इस तरकारी बनाकर खाते हैं, मतलब लोग इसे तरकारी बनाकर भी खाते हैं। हम उतना डिटेलिंग में इतना चीज़ तो नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि इतना पढ़ेंगे तो लोग जो है बोर हो जाएंगे। बस हम आपको इतना ही कहेंगे कि जो लोग कमल के बारे में जानना चाहते हो वो लोग गूगल कर लीजिएगा, पता चल जाएगा। लेकिन आपने जो किया ना, आपने जो बीजेपी का विरोध किया वहाँ तक तो सही था, लेकिन आपने कमल को डायरेक्ट जिस तरीके से कहा है ये गलत है गुरुजी। लाल
हम सीधे सीधे कहना चाहते हैं कि आप जिसको सपोर्ट कर रहे हैं ना भैया, वो भी कीचड़ से ही अभी ऊपर उठे हैं। हर आदमी कीचड़ से ही बड़ा बनता है। ये आप भी, आप भी वीडियो बना रहे हैं, आप भी, आपके बारे में भी हम जानते हैं, तो आप पैसा वाला हो गए चाहे कुछ भी मुखिया हो गए, आप भी कीचड़ से ही ऊपर उठे हैं। ये बात पीछे जाके देख लीजिए।
और अरे गुरुजी, जो कीचड़ में भी खि-, जो कीचड़ में भी खिलकर, कीचड़ से ही जन्म लेकर देश का राष्ट्रीय फूल बन सकता है, माता लक्ष्मी का सिंहासन बन सकता है, तो सोचिए उस कमल की क्या जो है पद है वो जरा सोचिए, जो कीचड़ में फल, जो कीचड़ में जन्म लिया और उसका जो जगह है माता लक्ष्मी का सिंहासन हो गया, तो सोचिए कि कमल क्या चीज़ है। और आप जो है कमल छाप है बीजेपी का, इसलिए बुराई कर दिए। अरे ललटेन है बढ़िया, ललटेन की वजह से अंधेरा दूर होता है, सही बात है, लेकिन इस तरीके से कमल की बेइज्जती करना शोभा आपको नहीं देता है। और हम आपको कुछ बोलते हैं तो कुछ लोग आकर comment बॉक्स में जो है उल जलूल बोलना शुरू करते हैं। क्या ये बात मैंने गलत बोला कि कमल की बेइज्जती नहीं करनी चाहिए थी? ये क्या गलत मैंने बोला कि ये tejaswi yadav जी के सपोर्ट में ये म, हमारे vipin Yadav मुखिया जी जो है बीजेपी का विरोध कर रहे हैं ताकि अगले साल विधानसभा का टिकट मिल जाए उनको, या फिर जो है आरजेडी उनको शामिल कर ले? क्या ये मैंने गलत बोला? क्या इन सब चीज़ों से, इन, इन सब वीडियो से ये नहीं झलकता है कि किस तरफ का, किस तरफ झुकाव रख रहे हैं vipin Yadav मुखिया जी? अगर कुछ गलत बोले तो ज़रूर बताइएगा comment बॉक्स में।
चलिए दोस्तों, मतलब इस तरीका को नहीं होना चाहिए, इस तरीका से अपमान किसी भी चीज़ को, कमल को आज सरेआम अपमान किए हमारे विपिन सर यादव मुखिया जी। चलिए आज के लिए इतना ही। आप देख रहे हैं the Bittu Singh, मेरा नाम हुआ राम कुमार। जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद।